हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चनल पर इस वीडियो में हम लोग करने बाले हैं रेलबे, एंटी पीसी, ग्रूप डी और दूसरे अधर एक्जाम के लिए हम लोग करने बाले हैं रीजिनिंग के बहुती महतपून टॉपिक, टाइस के मतलब पासा के बहुती important question जो एक्जाम में लगबा पूछे गए हैं और पूछे जाने के असार हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बहुती important question करने बाले हैं तो दोस्तों बने रही हमार साथ अगर आपने अभी तेक हमार चनल सब्सक्राइब नहीं किया चनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजेगा पास में जो बेल आकन होता उसको भी दबा लिजेगा ताकि आपको time to time notification मिलता रहे तो चलिए start करते हैं तो guys जैसा कि हमें आप नीचे question में दिया हुआ है कि नीचे पासे के एक प्रारूप को दर्साया गया है इस पासे में अंक दो के विपरीत फलक पर काउन सा अंक होगा तो एक हमें पाडाइस का figure दिया हुआ है तो सबसे पहले हम लोग check करते हैं कि एक पासा काउन सा है तो guys हमें पता है पासे दो प्रकार के होते हैं एक होता है हमारा मानक पासा दूसरा होता है साधरान पासा जिससे हम लोग कह सकते है standardized और दूसरा non-standardized standardized की खासियत क्या होती है guys न ख्रता को है कि इनको पिति होती है कि इनके आच पास की बैलो होगालियो । इन सबका का योग 5 a.c. अर इसにちは में गया हुता है कि इनका योग 7 इनकों सॉधिक स्तेँदरडडडाई योग 3 Prab को को में गया है तो इसमें 6 EUR एड करना पड़ेगा, तो बो हमारा standardized होता है, तो यह हमारा standardized नहीं, यह non standardized है, क्योंकि इसके आसपास के जो संख्या नंबर दी हुई है, उनका योग साथ हो गया, तो यह हो गया हमारा non standardized, ओके, और आगे कह रहा है कि दो के विपरित कौन सा अंक होगा, तो हमे छे तो नहीं हो सकता है, क्योंकि इसमें दिया हुआ है, पासे में ही दिया हो, एक भी नहीं हो सकता है, तो क्या क्या हो सकता है, दो का विपरित हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, और पांच हो सकता है, मतलब तीन, चार, पांच हो सकता है, मतलब तीन, चार, पांच जो मैंने आपको भी बताया था, चलिए अगला question करते है अगला हमारा question मनता है कि नीचे पासे के एक प्रारूप को दर्सा आया गया इस पासे में अंक एक के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा तो guys देखिए सबसे पहले ये चेकलू ये पासा कौन सा ये standard dice की non-standard या मानक पासा या साधान पासा है तो guys देखिए, standard dice के लिए क्या होता है विपरीत फलकों का योग साथ होता है और non-standard में इसके आस-पास फलकों का योग साथ होता है 5-3 को हम लोग add करते हैं कितना होता है 8 होता है, 3-1 को add करते हैं तो 4 होता है एक 5 को आट करते हैं तो 6 होता है तो यह हमारा non-standard dice नहीं यह महानक पासा है standard dice then again क्या करेंगे एक के विप्रित काउन सा होगा एक में कितना जोड़ने कि 7 बन जाए तो अगर हम लोग 6 जोड़ दें तो हमारा 7 बन जाता है पांच के विप्रित भलक पर काउन सा अंक होगा अब चेक करने तें यह काउन सा डाइस है देखिए दोस्तों इसको आट करते हैं तो यह हमारा 9 बन जाता है 6 में 5 आट करते हैं तो 11 बन जाता है 5 में 3 बन जाता है तो 8 बन जाता है अगला कोश्चन है गाइस नीचे पासे के प्रारूप को दर्सा आया गया इस पासे में 3 के विप्रित भलक पर काउन सा अंक होगा अब हम लोग फिर से चेक करते हैं यह काउन सा पासा है देखिए 4 में 3 आट किया तो 7 बन गया तो यह हमारा माना कवासा नहीं साधारान पासा हो गया अब हमें क्या करना पड़ेगा 3 के विप्रित काउन सा होगा अब हमें ऐसी संक्या चुननी होगी जो इनमें से मतलब दोराईन आ गई हो देखिए 4 इसमें रिपीट हुआ है 4 इसमें आया तो यह नहीं होगा विप्रित इसमें आया तो इसमें यह नहीं होगा तो 3 के विप्रित क्या क्या हो सकता है एक हो सकता है और 5 हो सकता है और 6 हो सकता है तो option में देखिए option D हो हमारा अंसर हो जाएगा अगला question भी हमारा इसी प्रिकार सेगा तो question क्या कह रहा है कि नीचे पासे के प्रारूप को दर्साया गया है इस पासे में अंक 4 के विपरीत फलक पर कौन सा अंक होगा है सबसे पहले हम लोग चेक करते हैं यह कौन सा पासा देखिए चार में 3 आट किया तो हमारा 7 बन गया है आपको concept पहले से पता होगा तो खासियत भी पता होगी then again 4 के विपरीत फलक पर कौन सा होगा आपको पता होगा कि non-extandard dice में विपरीत फलक सो नहीं होना चाहिए मतलब कोई ही dice दिया हुआ है ऐसे दिया हुआ है तो उसमें विपरीत फलक यह नहीं हो सकता है ना यह हो सकता है बतलब वो दिखता नहीं है वो invisible रहता है तो क्या होगा 4 के विपरीत फलक कौन कौन सा हो सकता है देखिए 5 तो हो नहीं सकता यह काटो 3 भी नहीं हो सकता यह भी काटो क्योंकि option में यह दिया हुआ नहीं है तो option D is right answer अब देखिए यह बहुती लाजबाब question है जैसे दिया हुआ है भाय संक्या काउन सी है जो एक के सामने वाले फलक पर है एक के सामने वाले फलक पर है मतलब एक का विपरिथी पूँचा जा रहा है जब दो ऐसे इस प्रकार के figure दिये हुआ है तब क्या करते हैं हम लोग सबसे पहले दोनों में कामान संक्या को डूनते काउन काउन से देखिए दोस्तों चार दो और चार और दो यह देखिए मिलके दोनों इनको हटाईए अब जो बचा वो विपरित हो जाता एक दूसरे का मतलब 3 का विपरित 1 भी हो सकता है और एक का विपरित 3 भी हो सकता है तो answer क्या हो जाएगा एक के सामने फलक कांसा होगा तो एक का फलक हो जाएगा 3 इस पासे में है औक इस पासे में अंक 3 Nej विप्रित फलक पर कांग और आंक हगा क梵ट को फ्रिता हम को यह चेलेंगे तो यह एक के बाद 5 आ रहा है और प्र पांच के बाद यहां कमां अर्ष उसका क्ति किया हो ऐक haciendo बेखनी की साhhhh इसा कभी नहीं हो सकता है जो कामन उता है उसका वियृत ऐसी सब्सक्राइब कारेंD तो यहां कि नसली कि ने ङलाता है औता है, प्ता मोधर इने क्या सब्सक्राइम प्रकें यहाओ तो बो हो जाएगा 6 आयोब आपको question समझ में आ गया होगा ऐसा हम लोग अगला question करते हैं अगला question है नीचे एक पासे के दो प्रारूपों को दर्साया गया इस पासे में अंक 4 के विपरी तफला का पर काउंट सा अंक होगा तो इसमें भी दो figure दिये हुए हैं इसमें भी हम लोगों को common ढूनना पड़ेगा देखिए 5 common है और इसमें भी 5 common हमेशा याद रखना जो भी common मिले तो common को हम लोग clockwise direction में चलेंगे इसमें भी clockwise direction में तो देखिए guys 5 के बाद क्या आ रहा है इसमें देखिए पहले figure में 1 आ रहा है फिर 5 के बाद 3 आ रहा है फिर इसमें देखिए 5 के बाद क्या आ रहा है 2 आ रहा है फिर इसमें भी 4 आ रहा है तो 3 का विपरी 4 हो गया एक का विपरी 2 हो गया तो हमसे क्या पूछा जा रहा है 4 का विपरित फलक क्या होगा देखें 3 का विपरित 4 है या 4 का विपरित 3 है तो option हमारा C हो जाएगा 3 हो जाएगा option C 3 हमारा answer हो जाएगा अगला question कर लेते हैं हम लोग दोस्तों कर रहे है question low medium से high medium तक तो हम लोग अभी बीच में medium में तो guys देखिए तो अगला question जो हमारा इस प्रकार से नीचे एक पासे के दो प्रारूपों को दर्शाया गया है इस पासे में अंक एक के विपरित फलक पर कौन सा अंक होगा आपको दो फिगर दिये हुआ है guys तो इसमें हम लोगों को सबसे पहले दो इसमें 2 common इसमें भी 2 common इसमें हम लोग continue clockwise चलेंगे और इसमें भी clockwise तो guys देखिए 2 के बाद हम लोग क्या लिखेंगे 3 फिर 3 के बाद 5 आप देखिए इसमें 2 के बाद क्या चलेंगे 6 फिर 1 पूंचा क्या जा रहा है एक के विपरित फलक क्या होगा देखिए दोस्तों 5 का विपरित एक हो गया एक का विपरित पांच हो गया तो एक का विपरित क्या हो गया 5 तो option C is right answer 5 हमारा answer हो जाएगा अगला guys हमारा question इसी type का है नीचे एक पासे के दो प्रारूपों को दर्साया गया इस पासे में अंग 3 के विपरित फलक पर काउन सा अंग होगा तो इसको भी आप आसानी से कर सकते हैं तो guys देखिए थोड़ा सा पतला कर लेते हैं marker तो देखिए guys तो कैसे करेंगे सबसे पहले हम लोग कामन ढूंते हैं इसमें क्या क्या कामन देखिए आपसे कि कोसचन ओब हमारा भ्राणा कुस्टन है ज क्या है इसमें टीन बिकर दिये हुए हैं क्या काहरा है नीचे पासे के तीन प्रारूपों को दर्षाए गा तो इसमें आया कि 3 के विपरित फलक पर कांग सा अंक होगा 3 का विपरित कैसे डूनेंगे guys तो हम लोग comparison कर सकते हैं पहले और दूसरे figure को तो हमें 3 का विपरित मिल सकता है तो सबसे पहले हमें common डूनना है देखिए इन दोनों मेंसे कोई भी common मिल ला है तो इसमें 3 का विपरित नहीं डून सकते हैं तो हम लोग क्या करेंगे फिर दूसरे और तिसरे का comparison कर सकते हैं तो इसमें देखिए 5 common मिल गया इसमें 5 common मिल गया तो हम लोग क्या करेंगे 5 के बाद देखिए इसमें clockwise चलेंगे क्या आएगा 4 फिर 2 फिर इसमें भी 5 के बाद clockwise चलेंगे क्या आएगा 3 और 1 तो गाइस पूछा जा रहा है तीन के विपरीद फलक क्या होगा देखिए दोस्तों 4 का विपरीद 3 हो गया या 3 का विपरीद 4 हो गया तो 3 का विपरीद हमारा हो जाएगा option B 4 4 हमारा right answer हो जाएगा चली अगला question कर लेते हैं अगला question हमारा इसी type का है तो देखिए क्या कह रहा है question नीचे पासे के तीन प्रारूपों को दर्साया गया है इस पासे में अंक 3 के विपरीद फलक पर का वंसा अंक होगा तो हम लोग 3 फलक वाले कैसे करेंगे तो 3 का विपरी sorry करके देख लेते हैं तो इसमें common देखिए 3 कामन है और बन- Dual तो इसका को मुझे क्या कर सकते हैं थैसरे पिरसे का विपरीजिदं कर सकते हैं तो इसमें सबसे पहले common ча है तो common क्या स्कोन क्या है यहां clockwise चलेंगे, पांच, पांच के बाद एक, अब इसमें भी clockwise चलेंगे 3 के बाद आ रहा है हमारा, 2, 4, okay यह तो हमें पता चल के विप्रित है, तो 3 के बाद, 3 का विप्रित क्या होगा, 3 का 3 तो हो नहीं सकता 3 का विप्रित हो जाएगा 6, तो बहुत 6 रिपीट नहीं हुआ इन दोनों में, कहीं आपको 6 दिख रहा है नहीं दिख रहा है, तो 3 का विप्रित हो जाएगा 6, opportunity is the right answer अगला question हमारा इसी type का, तो दोस्तों देखिए कैसा है, तीन भिकर दिये हुए है, तो कह रहा है, नीचे एक पासे के 3 प्रारूपों को दर्स आये गया, इस पासे में 2, अंग 2 के विप्रित फलक पर कौन सांग होगा, तो guys देखें, दो इसमें आ रहा है, तो हमें ये वाल पासे चलेंगे, एक के बाद 6, फिर 4, अब देखिए दोस्तों, इसमें भी एक कामान है, तो एक के बाद 4, फिर 2 लिखेंगे, एक के बाद 4, फिर 2, तो हमारा question चल ला इसी type का, तो देखिए दोस्तों, 2 के विप्रित फलक पहुचा जा रहा है, कौन सांग होगा, तो 2 का विप्रित हो जाएगा 4, क्योंकि 4 का विप्रित है 2, तो 2 का विप्रित हो जाएगा 4, तो इसमें option में दिया नहीं हो, तो option यहाँ पे 4 कर सकते हैं, तो option A हमारा right answer हो जाएगा, ओके, तो guys हमें अगला question देखने को मिला है, जैसा कि कह रहा है, open dice का हमारा question है, जो कि है, यद जब भी question guys आता है, तो वो हमारा बहुत ही simple हो जाता है, जैसा कि इस type का जब भी figure है, तो आप क्या करें, एक का इसमें पूछा गया है, एक के आपके सम्मोख है, तो इसके सामने काउन सा फालक होगा, मतलब इसके बेप्रित काउन सा फालक होगा, तो इस case में हम लोग क्या करेंगे, एक के बाद क्या आ रहा है कि खाली स्थान, इसको हम लोग base मानेंगे, उसके बाद जो संख्या है कि वो हमारा बेप्रित हो जाएगा, then, एक का बेप्रित क्या हो जाएगा, चार, तो option is right answer, okay, अगर पूंचा जाए, दो का बेप्रित क्या होगा, तो हम लोग 2 के इसको हम लोग base मानेंगे, तो यह हमार 2 का बेप्रित 3, और अगर पूंचा जाए, कि खाली स्थान का बेप्रित क्या होगा, तो वो हो जाएगा 5, और जो 4 बचा चार का बेप्रित क्या हो जाएगा, खाली स्थान, okay, इस ट्रैप के जब भी question आता है, okay, हमेसा ध्यान रखन अगला हमारा ऐसा question आ रहा है, जैसे दिया हुआ है, नीचे दी गई विवस्ता से घन बनाया जाए, तो पांच बिंदू बाले फलक के सामने कितने बिंदू बाले फलक होगा, तो गाइस देखे, पांच इसमें किसमें बिंदू, इसमें बाले में है, तो अगर पहले का तो दूसरे का यह हो जाएगा हमारा, तीसरा और यह जो बचा, यह हमारा हो चुका है, हमारा पांच का पुछा जा रहा है, तो क्या होगा, यह जो बचा और यह जो बचा इसके सामने का विप्रिस यह हो जाएगा, तो पांच बिंदू के सामने कौन सा फलक है, जितमें कित इतने विंदो वाला फलक होगा तीन विमदो इसमें देखे काइस कौन सा है यह वाला कि हम लोग कैरते हैं एक चोडके उसका भीपृत माल लेते हैं मिले भीपृत हुजएगा 6 इसको हमलोगोने बस माना था तो एक 4 फलक डीपृत मालग क्ला यह jee क्यअदly नww then option D हमारा हो जाएगा answer यह question जो बहुत ही important है क्योंकि question में पहुंच रहा है कि इसको मोड कर कौन सा dice बनाया जा सकता है तो हमों को कैसे करना पड़ेगा सबसे पहले हम लोग विप्रीद देखते हैं कि विप्रीद कौन से होंगे तो देखिए F का विप्रीद हो जाएगा B लिखतेते है F का विप्रीद B और E का विप्रीद क्या हो जाएगा C और जो बचा D अब जो विप्रीद फ़लगर वो वो किसी भी figure में 7 नहीं आने चाहिए तो पहलाare sheet करते है F का विप्रीद b तो देखे 7 में आगय तो यह cancel हो गया, अब देखे B बाला हम लिए option देखते हैं, कोई भी बिपरीट फलक इसमें 7 में नहीं आना चाहिए दोस्तों, okay देखे, A का विपरीट DA नहीं आया, A का विपरीट CA नहीं आया, यह अपका विपरीट B है तो नहीं आया, तो option B हमारा answer हो जाएगा अगला हम लोग figure check कर लेते हैं, तो काई देखे B का विपरीट, A का विपरीट CA यह देखे, साथ में आगए तो यह cancel, then again, चौथा figure, A का विपरीट DA यह भी साथ में आगए, यह भी हमारा cancel, तो इसमें 7 नहीं आ रहा है, कोई फलक विपरीट बाला, तो option B is right answer, okay, हमेसा जब भी है कैसा question है, तब हमेसा ऐसा ही करना, तो अभी आवाला हमारा answer हो जाएगा, अगला question है इसी प्रकार का, उसमें भी हमें बताना कि इसको मोड कर काउन सा dice बनाया जा सकता है, चार figure में से, तो सबसे पहले हम लोग विपरीट लिख लेते हैं, दो का विपरीट क्या हो जाएगा, 4, एक का विपरीट हो जाएगा 6, जो बचा हुआ है, तीन का विपरीट हो जाएगा 5, आप हम लोग एक एक figure चेक करते हैं, कि जो विपरीट फलक हैं वो 7 में नहीं होने चाहिए, दो का विपरीट 4 है, इसमें देखिए, दो का विपरीट 4 नहीं है, एक का विपरीट 6 है, तो यह 7 में आगई, यह cancel, दैन अगें, दूसरा figure चेक कर लेते हैं, तीन का विपरीट 5 है, दिया हुआ है, इसमें आगए 7 में यह भी cancel, और तिसरा figure चेक करते हैं, दो का जैसे करेंगे, तो आपका ANSWER till 60 एक है, तो गाई इस वीडियो में हितना है अगर आपको पसंद आ है, तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें चैनलल को सबस्क्राइब करें और अगर आपको इसका अगला पारट चाहिए, तो अमें जल्दी आपको इसके अगला पार्ट प्रूबाइट कराऊंगा आज से मैंने आपको डेली के डेली टॉपिक बॉइस रेजिनिंग के कोस्टन कराऊंगा जो की रेलवे एंटी पीसी रेलवे गुरूप डी किसी भी एक्जाम में पूछे जा सकते हैं तो अगर आपको अगला पार्ट चाहिए तो यास याँ नो में आप कमेंट कर सकते हैं ओके तो थैंक्यू दन बाद आपका दिन सुबरा है